नमस्कार दोस्तों, भारत डिफेंस अपडेट के एक नए एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के वायुसेना द्वारा J-31 फाइटर जेट को खरीदे जाने के बाद में क्या भारत का S four hundred J thirty one fighter jet को रोक पाएगा या नहीं। चलिए आपको इससे जुड़ी हुई पूरी जानकारी बताते हैं। मैं आपको बता दूं, भारत के द्वारा रूस से S four hundred air defence system के खरीदे जाने के बाद में यह इतना घातक एयर डिफेंस सिस्टम है कि किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल, फाइटर जेट्स, यहां तक कि stealth fifth generation fighter jet को भी मार गिराने में सक्षम है। इस S four hundred air defence system की ट्रैकिंग रेंज 400 से 500 किलोमीटर तक है। अगर हम लोग S four hundred air defence system के ताकत की बात करें तो यह इतना ज़्यादा ताकतवर है कि अमेरिकी एफ थर्टी फाइव और Russian S U fifty seven fighter jet को आसानी से मार गिरा सकता है। मैं आपको बता दूं, नाटो का एक मेंबर जिसका नाम है तुर्की ने रसिया से S four hundred air defence system को खरीदा तो अमेरिका ने एफ थर्टी फाइव प्रोजेक्ट से तुर्की को बाहर कर दिया, क्योंकि अमेरिका भी जानता है कि रूस का S four hundred air defence system किसी भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को ट्रैक कर उसे मार गिराने में सक्षम है। तो ऐसे में अगर भारतीय सीमा के अंदर S four hundred air defence system तैनात रहता है तो पाकिस्तान का J-31 तो क्या चीन का जे ट्वेंटी फाइटर जेट और यहाँ तक कि अमेरिकी एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और F thirty five fighter jet भी भारतीय सीमा में नहीं आ सकते हैं। तो ऐसे में मैं आपको बता दूं कि अगर पाकिस्तानी एयरफोर्स को J-31 फाइटर जेट मिलते हैं तो S-400 के सामने वो टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि यह एक घातक एयर डिफेंस सिस्टम है जो भारतीय सीमा को सुरक्षा प्रदान करता है, हवाई सुरक्षा प्रदान करता है। वैसे आपका इसके बारे में क्या कहना है कि भारतीय वायुसेना को फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट खरीदना चाहिए पाकिस्तान के J-31 फाइटर जेट को काउंटर करने के लिए या नहीं, कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।